देश के 1700 से ज्यादा सांसदों और विधायकों पर आपराधिक मामले चल रहे हैं। यह सभी मामले में अलग अलग अदालतों में लंबित हैं। इस बात की जानकारी केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में दायर अपने हलफनामे में दी है। केंद्र सरकार ने उच्चतम न्यायालय को बताया कि इन सांसदों और विधायकों पर कुल 3045 मामले दर्ज हैं। कोर्ट ने एक याचिका की सुनवाई के दौरान केंद्र सरकार से यह जानकारी मांगी थी। गौरतलब है कि बीजेपी नेता अश्विनी उपाध्याय ने कोर्ट में याचिका दायर कर आपराधिक मामलों में दोषी सांसदों और विधायकों के आजीवन चुनाव लड़ने पर रोक लगाने की मांग की थी। इसी मामले की सुनवाई के दौरान कोर्ट ने केंद्र सरकार से ऐसे सांसद और विधायकों की सूची मांगी थी, जिन पर आपराधिक मामले दर्ज हैं। इस मामले में पहले सुप्रीम कोर्ट ने एक साल में ट्रायल पूरा करने के लिए स्पेशल कोर्ट का गठन करने के निर्देश दिया था। सरकार द्वारा दायर किए गए हलफनामे के मुताबिक सबसे ज्यादा 248 आपराधिक लंबित मामलों के साथ उत्तर प्रदेश के सांसद और विधायक सबसे टॉप पर हैं। इस सूची में दूसरे नंबर पर तमिलनाडु के सांसद और विधायक हैं। इनके खिलाफ कुल 178 मामले में दर्ज हैं। वहीं तीसरे स्थान पर 144 लंबित मामलों के साथ बिहार के सांसद और विधायक आते हैं। चौथे नंबर पर एक सौ उनतालीस मामलों के साथ पश्चिम बंगाल के सांसद और विधायक हैं, जबकि आंध्र प्रदेश, केरल और तेलंगाना के सांसद और विधायकों के खिलाफ कुल 100 से ज्यादा मामले लंबित हैं। गौरतलब है कि केंद्र सरकार ने बताया कि 2014 से 2017 के बीच कुल एक हज़ार सात सौ पैंसठ जनवरी प्रतिनिधियों के खिलाफ 3,816 मामले लंबित हैं, जिनमें से 125 मामलों का निपटारा एक साल के भीतर किया गया है। सरकार ने बताया कि बीते तीन वर्षों में सात सौ इकहत्तर मामलों में सुनवाई पूरी हो गई है, लेकिन इन सब के बावजूद भी अभी 3045 मामले लंबित चल रहे हैं।